थाइरोड के कारण कई बार आँख बड़ी दिखाई देती है क्या ये अपने आप सही हो सकती है इस पे आज चर्चा करेंगे मैं डॉक्टर प्रीती उदे ओकिलो प्लास्टिक सर्जन DRR फेस एस्थेटिक्स चेननाई से So thyroid Eye Disease के दो स्टेजes होते हैं एक तो Active Stage और एक inactive stage Active stage में आँखे लाल होती है उसमें से पानी आता है और आँखों की पलक सूच जाती है इस stage को हम दवाईयों के जरिये से कंट्रोल कर सकते हैं वेरास inactive stage के अदर आँखे वाइट रहती है नॉर्मल ही दिखाए देती है लेकिन बड़ी होती है आँख बाहर की तरफ थोड़ी सी आ जाती है इस स्टेज को हम सिर्फ सरजरी से ही ठीक कर सकते हैं यह अपने आप अपने नॉर्मल जग़ पे नहीं जाएगी यह सरजरी एक ओकिलोप्लास्टिक सरजरी होती है और यह तक कि अंदर से करते हैं ताकि बाहर कोई दाग ना दिखाई दे देखिए हमारे पेशन्स की कुछ तस्वीर है इस ओपरेशन के बाद थैंक यू झाल जोती है कर दृएइजर।